तो चलो बच्चों, आज हम पुनः सामाजिक विज्ञान कक्षा सात का अध्ययन करने जा रहे हैं। जो हमारे सामाजिक विज्ञान का कौन सा भाग है? ये थर्ड भाग है, जिसका क्या नाम है? जिसका है सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग दो। इसके अंतर्गत हमने जो है छह चैप्टरों को पूरा कर लिया है। आज हम उसी छह चैप्टर के जो है हमारा अध्याय क्या है, संचार के माध्यमों को समझना है। इसके अंतिम भाग के अंतर्गत, जो अंतिम भाग कौन सा है अपना, भाग नंबर तीन, उसके अंतर्गत पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हल करने जा रहे हैं। क्या हल करेंगे? पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हल करेंगे। अब एक बार इस पूरे पाठ पर संचार के माध्यमों को समझना, इस पर हम एक बार पुनः स्मरण कर लेते हैं, पुनः आपको याद दिला देते हैं कि अब तक हमने इस पाठ के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ लिया है। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था कि संचार के जो साधन हैं उनका उपयोग किस-किस प्रकार से होता है और किस-किस प्रकार से नई-नई तकनीकों का विकास हुआ और नए-नए इलेक्ट्रॉनिक माध्यम आए हमारे समाज में, और साथ में उनका प्रयोग किस प्रकार से हुआ, और साथ में जो संचार के जो माध्यम है उनका धन से किस प्रकार से संबंध है, किस प्रकार से बड़े-बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठानों का है ना जो इन पर कब्जा रहता है, दबाव रहता है, नियंत्रण रहता है। इसके अंतर्गत हमने पढ़ा। दूसरे जो भाग के अंतर्गत हमने क्या पढ़ा था, आपको पुनः स्मरण करा रहा हूं मैं। दूसरे भाग के अंतर्गत हमने पढ़ा था लोकतंत्र में है ना जो संचार के जो माध्यम है उनकी भूमिका, और साथ में जो इनका जो संचार के माध्यम है ना जो एक एजेंडा या मसौदा तय करते हैं उसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की कि किस तरह से लोकतंत्र के निर्माण में या सरकार के लिए है ना जो ये संचार के माध्यम जनता को विभिन्न प्रकार से जागरूक करते हैं। तो चलो इस पूरे पार्ट पर हमने एक बार पुनः स्मरण कर लिया, आपको मैंने याद दिला दिया है। अब इसी पार्ट के हम क्या करने जा रहे हैं, प्रश्नोत्तरों को हल करने जा रहे हैं। प्रश्नों का क्या करने जा रहे हैं, हल करने जा रहे हैं। तो एक एक प्रश्न का मैं आपको हल समझाऊंगा, आप उसको नोटबुक में भी क्या करोगे, नोट करोगे। तो चलो देखते हैं, शुरुआत करते हैं। प्रथम प्रश्न नंबर कौन सा है, प्रथम, इसको पढ़ते हैं फिर इसके उत्तर को भी आपको समझाते हैं। प्रजातंत्र में संचार माध्यम में किस प्रकार की महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब ये प्रश्न क्या है, जैसे कि हमने बात की भाग दो के अंतर्गत हमने इसको पढ़ा था कि प्रजातंत्र में जो संचार के माध्यम है वो किस प्रकार की भूमिका निभाते हैं। सीधा सा अर्थ है कि प्रजातंत्र में है ना जो ये संचार के माध्यम चौथा स्तंभ के रूप में जाने जाते हैं। इनकी महत्वपूर्ण भूमिका विशेष रूप से क्या-क्या होती है कि सरकार बनाने में और सरकार का खेल बिगाड़ने में, दोनों स्थितियों में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। सरकार के विभिन्न कामकाजों की जानकारी हमारे को किसके माध्यम से मिलती है, संचार के माध्यम, जिसमें क्या-क्या है संचार के माध्यम, जैसे समाचार पत्र है, टीवी, रेडियो है, जो उसमें विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के क्या आते हैं, न्यूज़ चैनल आते हैं। उसके बाद माध्यम से हमें सरकार के विभिन्न कामकाजों की जानकारी मिलती है। और जब जैसे आप, मैंने एक उदाहरण भी दिया था आपको कि जैसे चुनाव के समय हम, हमारे को पूरे पाँच साल का जो रिकॉर्ड प्रस्तुत हमारे सामने कौन रखता है, विभिन्न संचार के माध्यम रखते हैं कि इस सरकार ने पाँच सालों के अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए हैं, और उसी के आधार पर जनता प्रभावित होती है और फिर उसी के पक्ष में वोट कर दिया जाता है, और इस प्रकार से सरकार प्रभावित हुई कि नहीं हुई। तो इसको हम एक बार विवरण, विवरणात्मक रूप से एक बार और समझ लेते हैं पुनः। संचार माध्यम से नागरिक जान सकते हैं कि सरकार किस प्रकार से काम कर रही है। इस पर हमने चर्चा की है कि किस प्रकार से सरकार काम कर रही है, उसके बारे में हम कहाँ से जान पाते हैं, संचार के माध्यमों के द्वारा। संचार माध्यम निश्चित करते हैं कि किन बातों पर जनता का ध्यान केंद्रित किया जाना है। अब ये माध्यम जो संचार के माध्यम ये निश्चित किए, इनके द्वारा ही निश्चित हो जाता है कि किन मुद्दों पर ही ध्यान केंद्रित किया जाना है, किन मुद्दों पर है ना सरकार का ध्यान आकर्षित करवाना है, सरकार का जनता की तरफ ध्यान दिलाना है। इस प्रकार संचार का माध्यम जनमत निर्माण का एक सशक्त माध्यम है। जनमत निर्माण का मतलब चुनाव के दौरान सरकार के पक्ष में एक माहौल, विपक्ष में या जो वर्तमान में जो सरकार है या विपक्ष में, विपक्ष ने किस प्रकार से भूमिका अदा की, दोनों के बारे में जनमत का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है, संचार के माध्यमों के द्वारा। और उसी के संदर्भ में हमारे को देखने को जो चुनाव के परिणाम आते हैं वो उसके, उससे क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। वह सरकार की नीतियों की समालोचना करते हैं, जनता को सरकारी नीतियों अथवा कार्यों के पक्ष व विपक्ष हेतु मंच प्रदान करते हैं। अब जैसे कि हमने इसको सीधे अर्थों में समझ लिया था कि यहाँ पर जनता को एक मंच मिल जाता है सरकार के पक्ष और विपक्ष में समालोचना करने का, किसको, जनता को, संचार के माध्यमों द्वारा। तो हमने इस पूरे जो ये प्रश्न नंबर एक है इसका हल जान लिया है, आपके समझ में आ गया। अब नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न नंबर दो है अपना, ध्यान से देखिएगा, इसमें एक चित्र भी दे रखा है, तो इस चित्र के माध्यम से भी हम इसको समझेंगे। क्या आप इस रेखा चित्र को एक शीर्षक दे सकते हैं? इस रेखा चित्र से आप संचार माध्यम और बड़े व्यापार परस्पर संबंध के बारे में क्या समझ पा रहे हैं? बच्चों, आपको जो ये चित्र दिखाई दे रहा है, ये इसमें क्या है, ये जैसे बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान है, इनको देखकर जनता है ना जो किस प्रकार से प्रभावित होती है, फिर उनका है ना जो जनता उनको बाहर जाकर किस प्रकार से उनको वस्तुओं की खरीदारी करती है, और इन व्यापारिक प्रतिष्ठानों का जो संचार माध्यमों पर जो नियंत्रण होता है, इन्हीं व्यापारिक प्रतिष्ठानों के ये क्या होते हैं, भाग होते हैं, वो किस प्रकार से इनको प्रभावित करते हैं इन संचार के माध्यमों को। तो इसमें हम देखते हैं कि इस रेखा चित्र से आप संचार माध्यम और बड़े व्यापार परस्पर संबंध के बारे में क्या समझ पा रहे हैं। पहले तो हम इस रेखा चित्र को एक शीर्षक देंगे।
इस रेखा चित्र को क्या शीर्षक देंगे आप देख रहे हो, पहले इसमें दे रखा है यहाँ पर जैसे बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान है, यहाँ पाठक दर्शक श्रोता हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, विभिन्न प्रकार के विज्ञापन कहाँ से दिए जाते हैं, टीवी या समाचार पत्रों के माध्यम से। फिर उनसे है ना जो क्या मिलता है, विज्ञापनों से उत्पादों को बढ़ावा मिलता है, उन्हीं से प्रेरित होकर जनता है ना जो क्या जाती है, वस्तुएं बाजार में खरीदने के लिए प्रेरित होती है। तो चलो इसको क्या दे सकते हैं हम एक शीर्षक, इसको हम शीर्षक दे सकते हैं व्यापार रख सकते हैं। क्या रख सकते हैं इसको शीर्षक, व्यापार, कि किस प्रकार से संचार के माध्यम है ना जो व्यापार पर आधारित काम करते हैं और व्यापारिक प्रतिष्ठानों का क्या होते हैं, एक भाग होते हैं। इस रेखा चित्र का हम शीर्षक संचार के माध्यम से व्यापार रख सकते हैं कि संचार के माध्यम के द्वारा किस प्रकार से व्यापार किया जा रहा है वो रख सकते हैं। तो सीधा सा एक शब्दों में लिख सकते हैं अपन, व्यापार, संचार के साधनों के द्वारा व्यापार। संचार के माध्यम से उद्यमी अपने उत्पाद बेचते हैं। अब हमने टीवी में देखा है, रेडियो में देखा है, समाचार पत्रों में देखा है, विभिन्न प्रकार के विज्ञापन जैसे समाचार पत्रों में आते हैं, नीचे आते हैं ना, जो बहुत सारी मेन मेन हेडिंगें होती है, या क्या पता आपको फर्स्ट पेज पे भी बहुत सारे विज्ञापन देखने को मिल जाएंगे। साथ में टीवी चैनलों में भी विभिन्न प्रकार के जो कार्यक्रम होते हैं या न्यूज़ चैनल होते हैं, तो बार बार क्या दिखाए जाते हैं, विज्ञापन दिखाए जाते हैं। अब वो विज्ञापन क्यों दिखाए जाते हैं? क्योंकि जो ये संचार के माध्यम है, जो इनकी जो कार्य प्रणाली है वो बहुत खर्चीली है, और इस कार्य प्रणाली को सुचारू रूप से चलाने के लिए और साथ में जो बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठानों का इन पर दबाव और नियंत्रण होता है, इस वजह से इनका मुख्य लक्ष्य क्या होता है, धन कमाना होता है। इस वजह से ये इन विज्ञापनों के माध्यम से क्या करते हैं, व्यापार करते हैं। बेचने के लिए उत्पादनों उत्पादकों को विज्ञापनों का सहारा लेना पड़ता है। विज्ञापन देखकर ही उपभोक्ता वस्तुएं खरीदते हैं, जिससे उत्पादकों की वस्तुओं की बिक्री बढ़ जाती है और जिससे उत्पादक अधिक धन बटोरते हैं। अब इस पूरे जो रेखा चित्र से हम क्या समझते हैं कि संचार साधनों के, संचार के जो साधन है और संचार के जो माध्यम है, उनके सहयोग से ये बड़े-बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान अपने चैनलों, अपने समाचार पत्रों के माध्यम से विज्ञापनों द्वारा क्या कमाते हैं, पैसा कमाते हैं, जैसा कि हमने इस पर चर्चा कर ली है। तो चलो नेक्स्ट प्रश्न हल करते हैं, प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन को पहले पढ़ते हैं। आप पढ़ चुके हैं कि संचार माध्यम किस प्रकार एजेंडा बनाते हैं। हमने पढ़ा था ना भाग दो के अंतर्गत कि किस प्रकार से है ना समाचार पत्र एजेंडा या मसौदा तैयार करते हैं। उसमें हमने एक कोका कोला पेय का उदाहरण लिया और साथ में एक फैशन डिजाइनर द्वारा जो एक फैशन वीक आयोजित की गई थी उसका भी उदाहरण लिया था। अब तो आपको याद आ गया होगा सब। तो उसके अंतर्गत ये एजेंडा और मसौदा तय करते हैं। इनका प्रजातंत्र में क्या प्रभाव पड़ता है, अपने विचारों के पक्ष में दो उदाहरण दीजिए।
हमने उस कोला पेयों के माध्यम से और इसके माध्यम से आप जान पाए थे कि आपके स्कूल में जैसे सांस्कृतिक कार्यक्रम है, तो उस सांस्कृतिक कार्यक्रम की किसी समाचार पत्र या किसी टीवी चैनल ने प्राथमिकता नहीं दी छापने की। लेकिन अगर उसी सांस्कृतिक कार्यक्रम में कोई अभिनेता आ जाता, कोई है ना जो बहुत ज़्यादा फेमस प्रसिद्ध कलाकार आ जाता, तब उसको मुख्य पृष्ठ पर स्थान दिया जाता। इसको उदाहरण, इस उदाहरण से हम समझ सकते हैं, लेकिन फिर भी हम उत्तर के आधार पर समझते हैं। आप हर उत्तर को अपनी भाषा में भी संयोजित कर सकते हो। संचार माध्यम अधिक से अधिक लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के एजेंडा बनाते हैं। वो एजेंडे कौन-कौन से हैं जिनके द्वारा वो भिन्न भिन्न तरीके अपनाते हैं। जैसे यह प्रजातंत्र को अनेक प्रकार से प्रभावित करता है। उदाहरण लेते हैं कि सरकार की नीतियों के बारे में जनता को बतलाती है और जनता सरकार की नीतियों पर अपना जनमत तैयार करती है। जैसे कि हमने पिछले वाले प्रश्न के अंतर्गत हमने पढ़ा था ना, फर्स्ट प्रश्न के अंतर्गत, कि हाँ, किस प्रकार से लोकतंत्र में संचार के माध्यम प्रभावित करते हैं, सरकार को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। तो इस प्रकार से ये जनमत का निर्माण किया जाता है। किसके द्वारा? संचार के माध्यमों के द्वारा। पक्ष या विपक्ष में क्या कर दिया जाता है, माहौल बना दिया जाता है और इस प्रकार से एजेंडा या मसौदा तैयार किया जाता है। किसके द्वारा? संचार के माध्यमों के द्वारा। दूसरा उदाहरण लेते हैं। संचार माध्यम निश्चित करते हैं कि किन बातों पर ध्यान केंद्रित किया जाना है और इस तरह से वह एजेंडा निश्चित कर देते हैं। अब यहाँ संचार के माध्यम अपने आप ही है ना जो ये एजेंडा तय कर देते हैं कि किस बात पे तो है ना जो हम छपा छापेंगे या न्यूज़ चैनलों में कार्यक्रम प्रसारित करेंगे और किस बात को नहीं करना है। जैसे कि हमने उसमें वहाँ देखा था कोला पेयों के लिए कीटनाशक का जो स्तर अधिक था, उसके लिए बहुत सारे समाचार पत्रों ने है ना जो बढ़ चढ़ कर न्यूज़ चैनलों वालों ने लोगों को जागरूक किया कि हमको कोला पेयों का उपयोग नहीं करना चाहिए। लेकिन दूसरी बात में हम देखते हैं कि वहाँ पर फैशन डिजाइनर द्वारा जो फैशन वीक आयोजित किया जा रहा था उसको मुख्य पृष्ठ पर स्थान मिला समाचार पत्रों और न्यूज़ चैनलों में। लेकिन उसी समय मुंबई में एक झोंपड़पट्टी को सरकार द्वारा गिरा दिया गया। उस पर किसी भी प्रकार का लेख किसी भी समाचार पत्र या किसी भी न्यूज़ चैनल में हमारे को दिखाई नहीं दिया। तो इस तरह से क्या होता है, संचार के माध्यम द्वारा मसौदा तय किया जाता है और ये अपने हिसाब से है ना जो अपना एजेंडा निश्चित करते हैं संचार के माध्यम। तो चलो नेक्स्ट प्रश्न पर चर्चा करते हैं। प्रश्न नंबर है चार। कक्षा परियोजना के रूप में समाचारों में से कोई एक शीर्षक चुनकर उस पर ध्यान केंद्रित कीजिए कि कक्षा परियोजना में आप प्रोजेक्ट बनाओ अपनी कक्षा में अपने सहपाठियों के साथ मिलकर और उसे एक शीर्षक प्रदान करो। अब वो कौन-कौन से प्रोजेक्ट बना सकते हैं और अन्य समाचार पत्रों में से उससे संबंधित विवरण छांटिए। दूरदर्शन समाचार पर भी इस विषय पर प्रसारित सामग्री देखिए। दो समाचार पत्रों के विवरण की तुलना करके उनमें समानता और भिन्नता की रिपोर्ट लिखिए। निम्नलिखित प्रश्न पूछना सहायक हो सकते हैं।
अब यहाँ पर ये प्रश्न है ना, जो आपको, जो अपन ने वहाँ लिया था ना, न्यूज़ ऑफ इंडिया जो वो आया था समाचार पत्र और एक इंडिया डेली का समाचार पत्र का हमने तुलनात्मक अध्ययन किया था, किसके संबंध में, वो कारखाना बंद हो गया था सरकार के आदेश द्वारा, याद आया कुछ? उसके संदर्भ में यहाँ पर बात करेंगे, दोनों की तुलना करेंगे, जो विभिन्न कथन है उसके माध्यम से इस प्रश्न का क्या करेंगे, उत्तर देखेंगे। तो चलो देखते हैं आगे। ये देखो, ये तो है न्यूज़ ऑफ इंडिया की रिपोर्ट, हमने वहाँ भी समझा इसको, और ये है इंडिया डेली की रिपोर्ट। अब इसमें है ना, जो इन कथनों के माध्यम से इसमें देखेंगे कि क्या बात तो छूट गई और क्या बात आ गई, और दोनों में तुलनात्मक अध्ययन में जो दोनों की रिपोर्टों में क्या अंतर देखने को मिला। सर्वप्रथम हम देखेंगे कि इस लेख में क्या जानकारी दी जा रही है, कि दोनों लेखों में क्या जानकारी दी जा रही है। दोनों में अलग-अलग जानकारी देखने को मिली। अब दोनों में कारखाने से संबंधित जानकारी है कि किस प्रकार से सरकार ने कारखानों को बंद करने का निर्णय लिया। तो इस वाले न्यूज़ ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में तो क्या आया था, लेख क्या आया था कि कारखानों के जो मालिक हैं और कारखानों में काम करने वाले जो मजदूर हैं, उन्होंने क्या कर दिया, सड़क का चक्का जाम कर दिया। तो यहाँ पर इस पक्ष, एक पक्ष को उजागर किया है कि भाई प्रदूषण फैलने की वजह से क्या किया है, कारखानों को, 1 लाख कारखानों को बंद करने का निर्णय सरकार ने कर दिया, और कुछ लोग इसके पक्ष में भी नजर आ रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ इंडिया डेली की जब रिपोर्ट हम देखते हैं तो उसमें इसकी निंदा की गई है कि कारखानों को बंद करने से बहुत सारे जो मालिक हैं, कारखानों के मालिक और उसमें काम करने वाले लाखों जो मजदूर हैं वो क्या हो गए, बेरोजगार हो गए। लेकिन वहाँ पर प्रदूषण की बात नहीं की गई, साफ सफाई की बात नहीं की गई। साथ में कहा कि भाई हमारे को बंद करने का आदेश तो दे दिया, लेकिन हमारे लिए पुनर्स्थापना की किसी भी प्रकार के सरकार के प्रयास नहीं हुए। तो ये दोनों रिपोर्टों में अलग-अलग तरह की तथ्यात्मक रिपोर्ट हमारे को देखने को नहीं मिली कि किसी भी सारे पक्ष को यहाँ दोनों में उजागर नहीं किया गया है, किसी एक पक्ष को यहाँ छोड़ दिया गया है तो किसी एक पक्ष को वहाँ छोड़ दिया गया है। तो ये पूर्णतः संतुलित रिपोर्ट नहीं मानी जाएगी। अब इसी रिपोर्टों के आधार पर इसमें ये विभिन्न कथन दिए गए हैं, उनका आंसर देंगे कि इस लेख में क्या जानकारी दी जा रही है। हमने इस पर चर्चा कर ली कि क्या जानकारी दी जा रही है, कौन सी जानकारी इसमें छोड़ दी गई है। हम, हमने इस पर भी चर्चा कर ली कि दोनों लेखों में कौन-कौन सी जानकारी छोड़ दी गई है। यह लेख किसके दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर लिया गया है। अब किसके दृष्टिकोण में अलग-अलग लेख अलग, एक तो ये कारखाना के जो वहाँ के लोग हैं वो प्रदूषण के स्तर की वजह से ये लेख लिखा गया। उधर से वो जो इंडिया डेली की जो रिपोर्ट है उसमें क्या किस दृष्टिकोण के पक्ष में लिया गया है कि भाई जो कारखाने के मालिक हैं और जो कारखानों में काम करने वाले क्या हैं, मजदूर है, उनका पक्ष कहाँ वहाँ उजागर हुआ है। किसके दृष्टिकोण को छोड़ दिया गया है और क्यों। अब हमने देख लिया कि किसके दृष्टिकोण को छोड़ दिया गया है, दोनों में अलग-अलग दृष्टिकोण देखने को मिले।
अब इसके अंतर्गत हम उत्तर भी देखेंगे विवरणात्मक रूप में। हमने एक दोनों की रिपोर्ट के आधार पर तो मैंने समझा ही दिया, अब चलो इसका उत्तर भी देखते हैं। इस लेख में प्रदूषण के कारण एक लाख कारखानों के बंद होने के कारण मालिकों और मजदूरों के विरोध से संबंधित एक रिपोर्ट दी गई है। जैसा कि हमने इसके बारे में पढ़ लिया कि जो न्यूज़ ऑफ इंडिया में क्या रिपोर्ट दी गई है कि जो एक लाख जो मजदूर, वो एक लाख जो कारखाने थे उनको बंद करने का सरकार द्वारा ऑर्डर दिया गया है। अब इसका उत्तर देखते हैं ख का। न्यूज़ ऑफ इंडिया ने कारखानों से फैलने वाले प्रदूषण के दुष्परिणामों के बारे में व्याख्या नहीं की है, और जबकि इंडिया डेली की रिपोर्ट में कारखानों और मजदूरों का विरोध करना कितना उचित है और नगर निगम द्वारा कारखानों को कितना सुविधा। अब देखो दोनों में यहाँ पर प्रदूषण के बारे में आना जो न्यूज़ ऑफ इंडिया में विस्तार से नहीं समझाया गया भाई अगर कारखाने बंद होंगे तो हमारे जो शहर की है ना जलवायु बिल्कुल साफ हो जाएगी, लोग स्वच्छ रह सकेंगे, लोगों को बीमारी नहीं होगी, इस पक्ष को यहाँ पर उजागर नहीं किया गया। और साथ में इंडिया डेली में भी है ना जो क्या किया गया, कारखानों और मजदूरों का विरोध करना कितना उचित है और उस पक्ष को नहीं उजागर किया। उन्होंने कहा कि लाखों मजदूर क्या हो जाएंगे, बेरोजगार होंगे, लेकिन कितना उचित है उनका विरोध करना, इस पक्ष को वहाँ पर उजागर नहीं किया गया है। अब गए देखते हैं न्यूज़ ऑफ इंडिया के लेख प्रदूषण के कारण कारखानों के बंद होने से मजदूरों द्वारा विरोध करने सड़कों पर लगने वाले जाम को ध्यान में रखकर रिपोर्ट तैयार किया गया है। अब वहाँ पर न्यूज़ ऑफ इंडिया में हमने क्या देखा था कि जो कारखानों को बंद करने का आदेश सरकार ने दिया तो उसके विरोध में जो कारखानों के जो मालिक हैं और जो मजदूर हैं उन्होंने क्या कर दिया, रोड जाम कर दिया। इस पक्ष को यहाँ पर न्यूज़ ऑफ इंडिया ने क्या किया, प्रकाशित किया, रिपोर्ट को उजागर किया। अब डेली इंडिया डेली की रिपोर्ट में क्या हुआ, कारखानों के मालिक और मजदूरों के प्रतिक्रिया के संबंध में रिपोर्ट तैयार की गई और कारखानों के मालिक और मजदूरों ने इसमें क्या हुआ कि विभिन्न प्रकार के जो इन उनको आदेश हो गए सरकार के बंद करने के कारखानों के, तो इसके फलस्वरूप रोड जाम कर दिया। लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, उस न्यूज़ ऑफ इंडिया रिपोर्ट में तो प्रदूषण को देखते हुए सरकार ने फैसला लिया, लेकिन यहाँ इंडिया डेली की रिपोर्ट में कहा गया कि भाई इनके रोजगार से और पुनर्स्थापना से संबंधित कोई भी बात को सरकार ने नज़रअंदाज कर दिया है, वहाँ पर ध्यान नहीं दिया है। तो चलो अब कथन घ के अंतर्गत देखते हैं। कथन घ में जो है जो दोनों किस किस दृष्टिकोण को छोड़ दिया गया है रिपोर्टों में, तो उसके आधार पर कथन घ का उत्तर देखते हैं। दोनों रिपोर्टों में कुछ दृष्टिकोण को छोड़ दिया गया है। न्यूज़ ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में प्रदूषण से नुकसान को नहीं बताया गया है और इंडिया डेली की रिपोर्ट में मजदूरों के रोजगार पुनर्स्थापन के कोई महत्व नहीं दिया गया है। अब हमने क्या देखा वहाँ न्यूज़ ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में कि वहाँ पर प्रदूषण से संबंधित जो विभिन्न प्रकार की लोगों को परेशानी हो रही थी उसके बारे में विस्तार से वहाँ उसको उस पक्ष को उजागर नहीं किया है। और यहाँ पर इंडिया डेली की रिपोर्ट में क्या हुआ कि जो पुनर्स्थापन और मजदूरों के रोजगार से संबंधित जो कार्य था उस पर सरकार ने विशेष ध्यान नहीं दिया।
कि जो कारखाने बंद होने से ये स्थिति आने वाली थी। इसके बारे में यहाँ पर दोनों ने अलग-अलग दृष्टिकोण प्रस्तुत किए, लेकिन एक संतुलित रिपोर्ट प्रस्तुत नहीं की। चलो नेक्स्ट प्रश्न के अंतर्गत देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच। विज्ञापनों के प्रकार के बारे में अकेली जोड़ी या समूह में प्रोजेक्ट बनाए। अब आपको यहाँ इस प्रश्न के अंतर्गत क्या करना है, अपने सहपाठियों के साथ क्या करना है, जो विज्ञापन है आपने पिछले उसमें भागों में पढ़ा, विज्ञापन कैसे कैसे होते हैं जो समाचार पत्रों में आते हैं और टीवी न्यूज़ चैनलों में आते हैं, विभिन्न कार्यक्रमों में आते हैं, तो उन विज्ञापनों के आपको प्रोजेक्ट बनाने हैं। और वो प्रोजेक्ट किस किस विषय से संबंधित हो सकते हैं, वो वाणिज्यिक से भी हो सकते हैं, सार्वजनिक जो सार्वजनिक जो मुद्दे होते हैं, स्वास्थ्य, सड़क सुरक्षा, जल और ऊर्जा को बचाने की, इन सभी पर आप क्या बनाएंगे, प्रोजेक्ट बनाएंगे। कुछ प्रोजेक्ट के यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं, उससे संबंधित आपको इससे प्रोजेक्ट बनाने में सहायता मिलेगी। तो चलो देखते हैं, यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है कोरोना वायरस से संबंधित। अभी हमारी बीमारी कौन सी चल रही है हमारे यहाँ पर पूरे भारत में, और ये पूरे विश्व को प्रभावित किसने किया है, कोविड नाइन्टीन बीमारी ने। तो उस कोविड नाइन्टीन से जो कि हमारे आसपास ही विभिन्न लोगों में फैल गई है, उनसे हम कैसे बचे, विभिन्न प्रकार की सावधानियां इस प्रोजेक्ट के माध्यम से, इस विज्ञापन के माध्यम से दिया गया है। अब ये किस विषय से संबंधित है, ये स्वास्थ्य से संबंधित है। इसी प्रकार से ट्रैफिक लाइट का दे रखा है कि जो ट्रैफिक की वजह से है ना, जो जो विभिन्न प्रकार के वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं, उन दुर्घटनाओं से कैसे बचा जा सकता है, उसके बारे में यहाँ पर प्रोजेक्ट दिया गया है। ये भी सामाजिक सुरक्षा से संबंधित विषय पर प्रोजेक्ट बनाया गया है। अगला देखते हैं हम जल बचाओ, कि हम है ना जो विश्व में एक प्रतिशत पानी ही पीने योग्य है, तो हम उसको पानी को कैसे बचा कर रखें और सभी लोगों को है ना जो पानी आसानी से उपलब्ध हो जाए, उस पर भी है ना जो हम विभिन्न प्रकार के विज्ञापन बना सकते हैं। अब इसी प्रकार से वाणिज्यिक विज्ञापन के अंतर्गत जो विभिन्न प्रकार के जिन ऐसे वाणिज्यिक विज्ञापन जिनका मकसद क्या होता है, धन कमाना होता है, उसके अंतर्गत देखो आप कोका कोला पे का यही विज्ञापन बना रखा है। इसी प्रकार से आपको एंकर जो टूथपेस्ट है उसका भी विज्ञापन इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है। तो आप अपने सहपाठियों के साथ कक्षा में या अभी जैसे आपकी क्लास नहीं लग रही हो तो आप आसपास के बच्चों के साथ में मिलकर ये प्रोजेक्ट तैयार कर सकते हैं। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं हम शब्द संकलन। क्या देखते हैं? शब्द संकलन। बच्चों मैं बार-बार आपको कहता हूँ कि जो पाठ्य पुस्तक के जो प्रश्न है उसके अलावा जो बीच में हमारे जो प्रश्न आते हैं उनमें से भी हमारे प्रश्न आ सकते हैं, और साथ में जो शब्द संकलन है उसमें से भी प्रश्न बन सकता है। जैसे कि यहाँ दे रखा है सेंसरशिप, तो प्रश्न ये आ सकता है, जबकि पाठ्यग्रस्त पाठ्यगत जो प्रश्न है उसमें पांच प्रश्नों के अंतर्गत सेंसरशिप कहीं नहीं आया, तो यहाँ प्रश्न ये आ सकता है कि सेंसरशिप किसे कहते हैं। तो आपको इसलिए ये शब्द संकलन भी करवाए जाते हैं जो कि जो पाठ के प्रश्नों के अंत में होते हैं। तो चलो देखते हैं शब्द संकलन को। प्रकाशित, इसका तात्पर्य क्या है? जो समाचार रिपोर्टों, लेखों, साक्षात्कार, विवरण आदि से हैं, जिन्हें समाचार पत्रों, पत्रिकाओं और पुस्तकों में छापा जाता है, मतलब उनको प्रकाशित किया जाता है। जो समाचार पत्र हो या न्यूज़ चैनलों पर जो कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं उनको ही क्या कहा जाता है? प्रकाशित कहा जाता है। सेंसरशिप, अब इसका तात्पर्य हमने यहाँ इसके बारे में विस्तार से चर्चा कर ली। सेंसर का मतलब होता है प्रतिबंध, कि सरकार है ना जो किसी फिल्म या किसी समाचार पत्र या टीवी न्यूज़ चैनल पर जो प्रतिबंध लगाती है उसमें कुछ काट छांट कर कर ये कहती है कि भाई इसको काट छांट करके आप प्रसारित कर सकते हो कार्यक्रम, उसको कहते हैं सेंसरशिप। इसका तात्पर्य सरकार की उस शक्ति या अधिकार से है जिसके अंतर्गत सरकार कुछ विवरण प्रकाशित करने या प्रदर्शित करने पर रोक लगा सकती है। कुछ विवरण है ना प्रकाशित, जैसे कुछ जैसे समाचार पत्रों में कुछ लेख की काट छांट कर सकती है, या कोई फिल्म प्रदर्शित कर रहे हैं तो उसमें भी काट छांट करने का अधिकार किसको है? सरकार को है। तो यहाँ पर सरकार सेंसरशिप के माध्यम से क्या लगाती है? प्रतिबंध लगाती है। इसके लिए सरकार ने एक सेंसर बोर्ड भी बनाया हुआ है। अब है प्रसारण। इस शब्द का प्रयोग टीवी अथवा रेडियो कार्यक्रम के संबंध में हुआ है कि टीवी या रेडियो पर जो विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम सैटेलाइट के माध्यम से प्रसारण किया जाता है उनका, वहाँ पर इस शब्द का प्रयोग हुआ है। फिर देखते हैं सार्वजनिक विरोध। सार्वजनिक विरोध का जैसे कि हम सब जानते हैं सीधा सीधा अर्थ क्या होता है कि सभी लोग मिलकर किसी सामाजिक मुद्दे पर जो विरोध करते हैं ना, जो सभी से संबंधित मुद्दा होता है उसे क्या कहते हैं? सार्वजनिक विरोध कहते हैं। विशाल संख्या में लोग एकजुट होकर किसी विषय पर खुले रूप में अपना विरोध प्रकट करते हैं उसे क्या कहते हैं? सार्वजनिक विरोध कहते हैं। तो हमने यहाँ शब्द संकलन के विभिन्न अर्थों को भी समझ लिया है। अब मुझे उम्मीद है कि जो ये पाठ है हमारा संचार के माध्यमों को समझना, यह आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा और साथ में हमने इसके प्रश्नों को भी हल कर लिया है। अब नेक्स्ट जो यूनिट है अपनी बाजार, उससे संबंधित हमारा नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।